वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Kanoon ki Roshni Mein पर। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, अगर कोई व्यक्ति थाने पे जाकर कंप्लेंट करता है तो उस कंडीशन में कंप्लेंट को कैसे आप वहीं उसी स्टेज पे ड्रॉप करा सकते हैं थाने के अंदर ही। और अगर मान लीजिए कंप्लेंट की थी, बाद में एफआईआर दर्ज हो जाती है उस कंप्लेंट के आधार पर एफआईआर दर्ज हो गई है, तो क्या उस कंडीशन में भी हम ईजिली थाने पर ही मामले का निपटारा कर सकते हैं। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो उसको लाइक शेयर ज़रूर करें। एक्चुअल में क्या है दोस्तों, सिचुएशन ऐसी होती है जब कोई विवाद होता है किसी के प्रति, किसी के बीच, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा आदमी अपना संयम खो जाता है। जो भी व्यक्ति जिसके साथ डिस्प्यूट हुआ है वो अपना संयम खो जाता है और क्रोधित होता है वो, और क्रोध में आकर के वो शिकायत दर्ज कराता है, एफआईआर दर्ज कराता है। लेकिन जैसे ही क्रोध ठंडा होता है उसको लगता है कि यार मैंने एफआईआर दर्ज करा दी और सामने वाला भी सॉरी फील कर रहा है, माफ़ी मांग रहा है, या आपका रिश्तेदार था, जानकार था, दोस्त था, जो भी था। अब फिलहाल आपकी स्थिति ये है कि कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है दोनों के बीच में, लेकिन अब कंप्लेंट कर दिए थाने पे या एफआईआर दर्ज करा दिए, तो क्या करें, वापस कैसे लें, पुलिस क्या आपके केस को वापस लेने देगी या नहीं देगी, ये सब बातें आपको आज इस वीडियो के अंदर जानकारी में मिलेगी। अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके सवाल कर सकते हैं, मैं आपको प्रैक्टिकल आंसर करूंगा और ये वीडियो भी प्रैक्टिकल है। देखो दोस्तों, सिंपल सी बात आप ये जान लो कि हर स्टेट गवर्नमेंट चाहती है कि उनके कार्यकाल के अंदर क्राइम रिकॉर्ड कम हो, यानी क्योंकि देखो ईयरली सबका क्राइम जो रिकॉर्ड होता है उसका परसेंटेज शो होता है कि भाई फला स्टेट के अंदर इतना परसेंटेज क्राइम इस वर्ष में रहा, उस हिसाब से तो जो पुलिस है उसको भी डायरेक्शन होते हैं कि भाई कम से कम मामले दर्ज किए जाएं। और आप लोग फेस करते हैं प्रॉब्लम, जब आप थाने पे जाते हैं आपकी रिपोर्ट रिपोर्ट को दर्ज नहीं किया जाता। सिंपल सी बात है, वो ये सोचते हैं कि जो मामला है इतना गंभीर नहीं है, बहुत ज़्यादा गंभीर मामला नहीं है, उन मामलों के अंदर वो शिकायत ले लेते हैं और बाद में आने को बोलते हैं। इंटेंशन उनका सिंपल होता है और क्लियर होता है, वो आपको नहीं शो करते, वो बात अलग है, लेकिन उनका इंटेंशन ये है कि यार अपन ने कंप्लेंट ले ली, चलो उसको अप्रोच करो जिस व्यक्ति के खिलाफ कंप्लेंट आई है। हाँ भाई बोल, तेरे खिलाफ वाला व्यक्ति ने कंप्लेंट दी है, क्या चाहता है, मामले का निपटारा चाह रहा है क्या? वो जाहिर सी बात है वो चाहेगा कि मामले का निपटारा हो जाए। अब कंप्लेनेंट को बुलाएंगे, भाई बताओ उसको सॉरी फील करा दें, क्या तेरा नुकसान हुआ है, हर्जाना दिला दें। कोशिश करेंगे वो दोनों को कन्विंस करने की। ये चलता है अलग अलग एंगल पे, फिर बाद में साथ में बिठा के कराते हैं काम। एक तो वो खुद कराते हैं इस काम को, लेकिन अब जब चल के जाते हैं तो थोड़ा सा नौटंकी हो जाती है, मामला गड़बड़ है तो, लेकिन वो गड़बड़ जो है वो भी सही हो जाता है। अब देखो सारी बातें खुल के नहीं बताई जाती, सारी बातें अगर खुल के बताऊंगा तो दिक्कत हो जाती है। तो समझने वाली बात यह है कि अगर आपने शिकायत दे दी थी थाने पे, आप ए हैं, बी के साथ आपका विवाद हुआ था, आपने शिकायत दे दी, ठीक है। अब आप चाहते हैं कि आप वो शिकायत पे कोई कार्रवाई ना हो, आप वापस थाने पे जा सकते हैं कि सर श्रीमान ये प्रार्थना पत्र पेश कर देंगे आप जा करके कि श्रीमान मैंने ये जो रिपोर्ट दर्ज कराई थी आवेश में आकर के गलतफहमी में रिपोर्ट दर्ज करा दी थी, इस प्रकरण में अब मैं कोई कार्रवाई नहीं चाहता। सिंपल से एप्लीकेशन दे दो, आपकी का, जो कार्रवाई है वहीं ड्रॉप हो जाएगी। लेकिन अगर वो पुलिस वाला बोलता है कि नहीं दोनों लिख करके दो, कोई कंडीशन ऐसी हो सकती है जिसमें वो दोनों की तरफ से मांगता है समझौता कि भाई हम दोनों एक दूसरे के विरुद्ध किसी प्रकार से कोई शिकायत नहीं करेंगे और हम दोनों ने अपना हमारा जो विवाद था आपसी सहमति से निपटा लिया है, अब भविष्य में हम कोई किसी प्रकार का कोई विवाद या झगड़ा टंटा उत्पन्न नहीं करेंगे। ये लिख करके दे करके दोनों साइन करके पुलिस को दे दो, पुलिस के पास रिकॉर्ड आ गया, कार्रवाई ड्रॉप। अब ये बात थी उस कंडीशन में जहाँ पे आपको शिक, आपने शिकायत दी है, किसी व्यक्ति ने शिकायत दी है, दूसरी पार्टी ने दोनों ने बाहर समझौता कर लिया, पुलिस के आकर पास आकर के समझौता पेश कर दिया, खत्म कहानी। अब मान लीजिए कि किसी ने शिकायत दी थी, उसमें रिपोर्ट दर्ज हो गई, एफआईआर तो कट गई। देखो इन दोनों ही कंडीशन के अंदर कंप्लेंट पे प्लस एफआईआर दर्ज होने पे पुलिस सामने वाले बंदे को अप्रोच जरूर करती है। अब बहुत से लोग होते हैं समझदार कि साहब थाने पे आऊँगा पहले मुझे बताओ डिटेल्स। अरे भाई पूछने की जरूरत क्या है, तुझे मालूम है कि भाई सामने वाले ने तेरे खिलाफ रिपोर्ट क्यों दर्ज कराई है। जो गलती करता है उसके खिलाफ रिपोर्ट होती है, जो गलती नहीं करता उसके खिलाफ भी हो जाती है, लेकिन उसको रीज़न पता होता है मेरे खिलाफ रिपोर्ट क्यों दर्ज कराई है। तो पुलिस से पूछने की जरूरत क्या आ रही है भाई, तुझे सब कुछ पता है, उनको ज्ञान देने की भी जरूरत नहीं है। अगर मामले को ईजी गोइंग तरीके से सॉर्ट आउट करना है तो बुला रही है, बहुत गंभीर मामला नहीं है, खतरनाक मामला नहीं है जिसमें गिरफ्तारी नहीं हो सकती, बिना टेंशन के थाने पे जाके अपना पक्ष रखो। आप चले जाओ कि सर गलती हो गई, माफ़ी चाहता हूँ, अब नहीं करूँगा, उसको मैं सॉरी बोल देता हूँ, बुला करके मेरा सेटलमेंट करा दें साहब इससे, वो भी हो सकता है छोटे मोटे मामलों में। बड़ा मामला है उस कंडीशन में आपको तो पुलिस गिरफ्तार करेगी ही। तो मान लीजिए कुछ ऐसे मामले हैं जो बड़े हैं, उनमें भी समझौता हो जाता है। गर्लफ्रेंड ने शिकायत कर दी कि भाई साहब मेरे साथ है ना इनने झूठा शादी शादी का झांसा दे करके और होटल में ले जा करके ये गलत काम किया, मेरी इच्छा के विरुद्ध बलात्कार किया। अब ये कंप्लेंट दे दी, पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली, लड़का लड़की दोनों चाहते हैं कि मामला रफा दफा हो जाए, लड़का लड़की से शादी करने को तैयार है या कोई और कंडीशन पूरी कर दी उसने, उसको पेमेंट दे दिया, पैसा दे दिया लड़की को। अब लड़की के पास ये ऑप्शन है कि वो थाने पर जाकर के शिकायत दे दे कि श्रीमान मैंने गलत फहमी में और आवेश में आकर के रिपोर्ट दर्ज करा दी थी, अब मैं इस प्रकरण में कोई कार्रवाई नहीं चाहती। अगर पुलिस चाहे तो वही बात दोनों से लिखवा करके ले सकती है, लेकिन इस वाले मामले में आमतौर पर लड़की से ही लिखवा के लिया जाएगा और बयान करा दिए जाएंगे उसके, जिसमें वो सारी घटना से इनकार करेगी जो रिपोर्ट दी थी।
तो कुल मिलाकर के जब तक मामला पुलिस के पास है, आप पुलिस के पास जाकर के एप्लीकेशन दे सकते हैं कि मैं इस प्रकरण में अब कोई कार्रवाई नहीं चाहता, हमने आपसी सहमति से अपना विवाद का निपटारा कर लिया है। कई बार एग्रीमेंट पे लिखवा कर मांग सकती है पुलिस, तो आप एग्रीमेंट में लिख करके दे सकते हैं, जो कंप्लेनेंट है वो लिख करके देगा। और अगर दोनों से मांगा जाता है तो मैंने बता ही दिया, दोनों लिख करके दे देंगे। तो इस तरीके से जब तक मामला पुलिस के पास है उस कंडीशन में मैक्सिमम केसेस के अंदर, मैक्सिमम केसेस के अंदर थाने पर निपटारा किया जा सकता है। पुलिस एफआईआर दर्ज होने के बाद उस मामले के अंदर जो फाइंडिंग देती है वो एफआर के रूप में फाइनल क्लोजर रिपोर्ट कोर्ट में पेश करती है, जिसमें ये लिखती है कि अदम वकू मामला सत्य नहीं पाया गया, झूठा पाया गया, गलतफहमी में, या फिर जो भी लिख के दे रही है वो लड़की या लड़का कि साहब गलतफहमी में आवेश में आकर के मैंने रिपोर्ट दर्ज करा दी थी, बहकावे में आकर के रिपोर्ट दर्ज करा दी थी, जो भी हुआ वो उस पॉइंट को लिखते हुए कोर्ट के अंदर एफआईआर पेश कर देंगे, जिसमें आपके खिलाफ या वो व्यक्ति जिसके खिलाफ एफआईआर रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी अपराध प्रमाणित नहीं पाया गया, खत्म केस, हर जगह से खत्म। उसकी कॉपी आप ले सकते हैं चाहें तो, और अपने संबंधित जो लोकल थाने है उसमें सबमिट करा सकते हैं, जिससे कि आपके खिलाफ वो जो एफआईआर है वो पेंडिंग नहीं बोले, वो भी क्लोज हो जाए। फिर भी दोस्तों कोई कन्फ्यूज़न है इतनी सारी जानकारी देने के बावजूद भी, तो आप कमेंट करके मेरे सवाल कर सकते हैं। कोर्ट में कैसे समझौता होता है अगर ये जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं डिटेल्ड वीडियो कि कोर्ट में कैसे हो सकता है समझौता, उन मामलों में भी समझौता जिनमें समझौता नहीं हो सकता वो ही बता दूंगा मैं आपको, और एक्चुअल में उसमें भी होता समझौता। अब आप कहोगे बलात्कार केस में समझौता हो जाएगा, बिल्कुल मैं कहूँगा हो जाएगा, लेकिन आप लोग बताओ मुझे वो देखना चाहते हो कि नहीं टॉपिक पे कमेंट करके। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। Thanks for watching guys.